Hello friends, this is spiritual enlightenment. आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं गणेश जी को सिर्फ पत्ते चढ़ा के भी हम खुश कर सकते हैं। प्रथम पूज्य गणेश जी को खुश करने के लिए विशेष रूप से धूप, फूल, लड्डू और मोदक चढ़ाने का विधान है, लेकिन श्री गणेश जी की कृपा केवल पत्ते अर्पित करके भी पाई जा सकती है। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि गणपति की पूजा में पत्तों का कितना महत्व है। यूँ तो हर पत्ते का रंग और खुशबू अलग होती है और हर पत्ते का अपना महत्व होता है। यही पत्ते अलग-अलग मंत्रों के साथ श्री गणेश जी को चढ़ाए जाते हैं। अगर खास तरीके से अलग-अलग पत्ते गणपति को अर्पित करें तो हमें मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। और यह पत्ते कोई भी बुधवार या चतुर्थी को गणेश जी को अर्पित करें तब तो बहुत ही उत्तम है। गणेश जी को एक बार में नौ पत्ते चढ़ाए या फिर एक सौ आठ पत्ते, आप दोनों में से कुछ भी कर सकते हो। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप सिर्फ नौ पत्ते भी चढ़ा सकते हैं और अगर ज़्यादा है तो एक सौ आठ चढ़ाए, और इसके अलावा और कोई नहीं। नंबर आप याद रखिए नौ या एक सौ आठ। ओके, तो सबसे पहले गणेश जी की विधिवत पूजा करें, फल, फूल, मोदक और जो भी प्रसाद हो चढ़ाए, घी का दीपक जलाए और फिर आपकी जो भी मनोकामना हो उसे मन में रखकर पत्ते चढ़ाते हुए साथ में मंत्र बोले तो आपको मनोवांछित फल की प्राप्ति जरूर होती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताने जा रही हूँ कौन सा पत्ता चढ़ाने से आपको कौन सा मनोवांछित फल मिलेगा। सबसे पहले उच्च पद की प्राप्ति चाहिए तो ओम गणाधीशाय नमः कहकर भंगरैया, भंगरैया जो होता है ना, उसका पत्ता अर्पित करें। फिर संतान प्राप्ति के लिए ओम उमा सुताय या उमा पुत्राय भी कह सकते हैं, ओम उमा पुत्राय नमः कहकर बेलपत्र अर्पित करें। अच्छे स्वास्थ्य के लिए ओम लंबोदराय नमः कहकर बेर का पत्ता अर्पित करें। कार्य की बाधा दूर करने के लिए ओम वक्रतुंडाय नमः कहकर सेम का पत्ता अर्पित करें। मान सम्मान और यश प्राप्ति के लिए ओम चतुर्होत्रे नमः कहकर तेज पत्ता अर्पित करें।
नौकरी के लिए ओम विकटाय नमः कहकर कनेर का पत्ता अर्पित करें। व्यवसाय में लाभ के लिए ओम सिद्धि विनायकाय नमः कहकर केतकी का पत्ता अर्पित करें। आर्थिक लाभ के लिए ओम विनायकाय नमः कहकर आक का पत्ता अर्पित करें। हृदय रोग में लाभ के लिए ओम कपिलाय नमः कहकर अर्जुन का पत्ता अर्पित करें। और शनि की पीड़ा शांत करने के लिए ओम सुमुखाय नमः कहकर शमी का पत्ता अर्पित करें। तो फ्रेंड्स, देख लिया ना आपने, गणेश जी को अलग अलग मनोकामना के लिए अलग अलग तरह के पत्ते चढ़ाए जाते हैं। तो आपकी जो भी मनोकामना हो उसके अनुसार आप पत्ते इकट्ठे कीजिए और श्री गणेश जी को चढ़ाइए और अपना मनोवांछित फल पा लीजिए। Thank you. जय गणेश।
तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.